दोस्तों, बड़े आराम से टीम इंडिया ने Sri Lanka को पहले वनडे मैच में सड़सठ रन से हरा दिया। लेकिन क्या इन सवालों से भागा जा सकता है कि Suryakumar Yadav और ishan kishan के बिना क्या हम वनडे World Cup जीत सकते हैं? इस मैच ने भी यही दिखाया है। भले सड़सठ रन की जीत बड़ी जीत लगे, लेकिन सवाल यह खड़ा होता है कि क्या ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड जैसी टीम होती तब भी क्या ऐसा होता? क्या 373 रन का स्कोर पर्याप्त होता ऐसे बैटिंग ट्रैक पर? माना शुभमन गिल ने 60 गेंद में 70 रन बनाए और केएल राहुल ने भी 29 गेंद में 39 रन की पारी खेली। इसके मायने ये है कि इन दोनों ने अगले मैचों के लिए भी तकरीबन अपनी जगह पक्की कर ली है और ishan kishan और Suryakumar Yadav का बेंच पर बैठना तय है। लेकिन क्यों ishan kishan और Suryakumar Yadav का बेंच पर बैठना World Cup के लिहाज से टीम इंडिया के लिए खतरनाक है? फैक्ट के साथ बात करते हैं, आंकड़ों के साथ बात करते हैं, जो भी World Cup में जीतने के लिए चाहिए उस पर बात करते हैं। पहले आप ये तस्वीर देखिए, केएल राहुल की ये तस्वीर है, बांग्लादेश के खिलाफ पहले वनडे मैच की तस्वीर है, जब केएल राहुल ने मेहदी हसन मिराज का कैच छोड़ा था और ये कैच नहीं छोड़ा बल्कि मैच के साथ सीरीज भी टीम इंडिया हार गई, क्योंकि आखिरी जोड़ी थी बांग्लादेश की उस वक्त क्रीज पर और मेहदी हसन मिराज का आसान सा कैच केएल राहुल ने टपका दिया और टीम इंडिया 2-1 से सीरीज हार गई। अगर राहुल ये कैच पकड़ लेते तो टीम इंडिया 2-1 से सीरीज जीत जाती। अब दूसरा ये कैच देखिए, इसमें ishan kishan विकेट कीपर हैं। Sri Lanka के बल्लेबाज असलंका का ये कैच है, पहले टी ट्वेंटी का कैच है और 2 रन से हारी थी इस मैच में Sri Lanka. अगर ishan kishan ये कैच छोड़ देते तो शायद टीम इंडिया हार जाती, क्योंकि विकेट ज्यादा गिर गए थे। आसान बैटिंग विकेट माना जाता चेज करने के लिए वानखेड़े स्टेडियम में, तो वहां पर ishan kishan के इस कैच ने मैच का पासा पलट दिया, वरना असलंका बहुत खतरनाक मोड में आ गए थे, स्पिनर्स को छक्के लगाने लगे थे। उमरान मलिक की गेंद पर यह डाइविंग कैच जो पकड़ा ishan kishan ने, यह दिखाता है कि World Cup में आपको स्पेशलिस्ट विकेट कीपर कितना जरूरी है और केएल राहुल से विकेट कीपिंग कराना World Cup में कितना भारी पड़ सकता है। आप काम चलाओ विकेट कीपर के साथ World Cup जैसा टूर्नामेंट नहीं जीत सकते। और दूसरी बात करते हैं बल्लेबाजी की, ये हुई विकेट कीपिंग की बात। अब बल्लेबाजी की बात करते हैं। टीम इंडिया ने 373 रन का स्कोर खड़ा किया, Sri Lanka आराम से हार गई, लेकिन हमारा मुकाबला World Cup में Sri Lanka से नहीं होने जा रहा। जो World Cup के दावेदार हैं वो ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और न्यूजीलैंड जैसी टीम है, इन्हीं के साथ टीम इंडिया को फाइट करनी है। और जब इंडिया में कोई टीम चेज करती है तो 373 आज के दौर में कोई बहुत बड़ा स्कोर नहीं है, जिस तरह का बैटिंग ट्रैक था गुवाहाटी में। एक उदाहरण मैं आपको देता हूं, 2021 में जब इंग्लैंड की टीम भारत आई थी तो एक वनडे मैच में भारत ने 336 का स्कोर खड़ा किया और 43 ओवर में चेस कर दिया था इंग्लैंड ने। इंग्लैंड के ओपनर्स ने मार मार के बुरा हाल कर दिया था। Sri Lanka का बैटिंग लाइनअप बहुत ज्यादा होपलेस हो जाता है, आउट होने से डर लगता है, इसीलिए बैटिंग ट्रैक पर भी खोए खोए से नजर आए Sri Lanka के बल्लेबाज। लेकिन आपका मुकाबला World Cup में Sri Lanka के साथ नहीं है, इसीलिए इस स्कोर को जो 373 का था इसको सवा चार सौ तक आराम से पहुंचाया जा सकता था अगर आपके पास उतनी हिटिंग पावर होती आखिरी के ओवर्स में। साढ़े सात के करीब एवरेज तो आधी पारी तक टीम इंडिया लेके चल रही थी, तो आपने उसको ऊपर कहां उठाया? लास्ट के जो डेथ ओवर्स हैं उसमें जो पिटाई की जाती है गेंदबाजों की वैसी नहीं हुई। आखिरी के तीन ओवर में तो सत्रह रन बनाए टीम इंडिया ने, तो वहां पर जरूरत है Suryakumar Yadav जैसे पावर हिटर की। और जब आपके पास, आप पिछले कुछ World Cup उठाकर देख, देख लीजिए, अगर आ, आप पुराने जमाने से देखें तो जब एडम गिलक्रिस्ट या उससे पहले भी 96 का World Cup देखें तो जो जयसूर्या और रोमेश कालुवितरणा हुआ करते थे, बहुत आक्रामक बल्लेबाज, उन्होंने दिखाया कि ज्यादातर World Cup वो टीम जीती है जिनमें शुरुआती जो ओवर्स हैं उसमें एक पावर हिटर है और आखिरी के ओवर्स के लिए पारी को खत्म करने के लिए बड़े-बड़े हिट लगाने वाले बल्लेबाज हैं। और इस बल्लेबाजी लाइनअप में अगर बात कर, करें तो सारे मीडियोकर बोलते हैं जिसको कि टेक्निकल रूप से अच्छे बल्लेबाज हैं, अच्छी बल्लेबाजी करते हैं, अपनी अच्छी एवरेज लेकर चलते हैं, इसलिए तमाम बल्लेबाजों का अच्छा औसत है। केएल राहुल को छोड़कर, केएल राहुल का अगर करियर औसत देखें तो, तो अच्छा है, चवालीस के करीब का ठीक ठाक एवरेज माना जाता है, लेकिन 2022 के साल की बात करें तो 30 का एवरेज है। तो इस एवरेज के साथ केएल राहुल जैसे बल्लेबाज टीम में कैसे खेल सकते हैं, वो भी काम चलाओ विकेट कीपर जो कैच छोड़कर आपको कभी भी धोखा दे सकते हैं। और एक कैच छोड़ना या स्टंप आउट छोड़ना या 22 के रन छोड़ना कई बार टीम को महंगा पड़ सकता है और World Cup जैसे टूर्नामेंट से हाथ धोना पड़ सकता है आपको काम चलाओ विकेट कीपर के साथ। जबकि आपके पास ishan kishan जैसा बल्लेबाज विकेट कीपर है तो उसको खिलाना चाहिए। और इसके अलावा आप शुभमन गिल और ishan kishan के आंकड़ों की बात करें तो अब तक ishan kishan ने 10 मैच खेले हैं, तिरपन का एवरेज है, शुभमन गिल ने का सत्तावन का एवरेज है। तो एवरेज में बहुत ज्यादा अंतर नहीं है, स्ट्राइक रेट में अंतर है, सौ से ऊपर का स्ट्राइक रेट है ishan kishan का। और अभी तो वो रंग में आना शुरू हुए हैं। अगर पिछले पांच मैच की बात करें तो छिहत्तर का एवरेज है ishan kishan का और शुभमन गिल का करीब छियालीस का एवरेज था इस मैच से पहले। तो जब ऐसे बल्लेबाजों को मौका नहीं मिलेगा, Suryakumar Yadav जिस तरह से पारी को खत्म कर सकते हैं वो उन्होंने करके दिखाया टी ट्वेंटी मैचों में। टी ट्वेंटी मैचों में गेंद तो वही होती है, कोई गेंद का अंतर तो है नहीं। व्हाइट बॉल क्रिकेट आप टेस्ट मैच में कह सकते हैं कि लाल गेंद से खेलना इतना आसान नहीं होता। कई बार जो टी ट्वेंटी के या वनडे के बल्लेबाज हैं वो टेस्ट मैचों में ज़्यादा कामयाब नहीं हो पाते, लेकिन टी ट्वेंटी और वनडे मैच तो एक जैसी बात है। जो बल्लेबाज अगर टी ट्वेंटी मैचों में मिडल ओवर्स में अच्छी बल्लेबाजी कर सकता है तो वनडे मैचों में भी अच्छी बल्लेबाजी कर सकता है। टैलेंट की बात है, आप अगर अगर आपको World Cup जीतना है और इंडिया में मैच होने तो जैसी बैटिंग में डेप्थ है इंग्लैंड के पास, जैसी पावर हिटिंग है इंग्लैंड के पास या ऑस्ट्रेलिया के पास, आपके पास भी वैसी पावर हिटिंग होनी चाहिए। उस उन पावर हिटर्स को आप बेंच पर नहीं बिठा सकते जो लगातार निरंतरता के साथ रन भी बनाते हैं, जिनमें कैपेबिलिटी है शुरुआत के ओवर्स में मैच को छीन लेने की। अब मान लीजिए शुभमन गिल हैं, शुभमन गिल अच्छी एवरेज से बल्लेबाजी करते हैं, 2022 में उनके आंकड़े बेहद शानदार हैं, लेकिन क्या शुभमन गिल 20 ओवर बल्लेबाजी करके मैच को खत्म कर सकते हैं सामने वाली टीम के लिए, जैसा बांग्लादेश के खिलाफ ishan kishan ने करके दिखाया कि अगर ishan kishan 20-25 ओवर बल्लेबाजी करते तो सामने वाली टीम के लिए मैच वहीं खत्म हो जाता है, जबकि शुभमन गिल अगर ऐसा करते तो 70-80 रन बनाएंगे, उससे मैच खत्म नहीं होता। बॉल के साथ रन बनाने से मैच खत्म नहीं होता, भले ही आंकड़े आपको अच्छे लगे, लेकिन जब आपके पास उनसे बेहतर विकल्प है तो उनको खिलाना चाहिए, चाहे किसी को भी आप बाहर कर सकते हैं। शुभमन गिल को भी खिलाओ, ishan kishan को भी खिलाओ, रोहित शर्मा थोड़ा सा नीचे आ सकते हैं, तीन नंबर पर आ सकते हैं। कप्तान को टीम के लिए अपनी जगह भी छोड़नी चाहिए। और Suryakumar Yadav जैसे पावर हीटर को, अगर केएल राहुल और Suryakumar Yadav की आप तुलना करिए तो सोचिए कि कौन ज्यादा तेज गति से रन बना सकता है आखिरी के ओवर्स में। तो ये जो Sri Lanka के खिलाफ जीत है इस पर बहुत ज्यादा चौड़ा नहीं होना चाहिए। आप बांग्लादेश के खिलाफ सीरीज हार कर आए हैं और आपका मुकाबला Sri Lanka से नहीं है, भूलना नहीं चाहिए। ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और दक्षिण अफ्रीका, और दक्षिण अफ्रीका तो हालांकि चौक कर जाती है कई बार बड़े टूर्नामेंट में, लेकिन मेन तौर पर मैं मानता हूं कि ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के साथ ही मुकाबला होना है, तो उसी के हिसाब से रणनीति बनानी चाहिए और अपना जो बेस्ट बल्लेबाजी लाइनअप हो सकता है, आपको किसी को संतुष्ट नहीं करना है। आंकड़ों का खेल नहीं है, परिस्थितियों का खेल होता है क्रिकेट। तो मुश्किल परिस्थितियों में आपको कौन सा बल्लेबाज जिता सकता है उस पर ध्यान देना चाहिए। और Suryakumar Yadav, जो मैंने कहा कि परिस्थितियों का खेल होता है, तो मुझे Suryakumar Yadav की पारी याद आती है कि आज तक Suryakumar Yadav ने बहुत टी ट्वेंटी मैच जिताए हैं, शतक लगाए हैं तीन, लेकिन मुझे आज भी उनकी बेस्ट पारी लगती है जो दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ World Cup में उन्होंने पर्थ में खेली थी तिहत्तर रन की, क्योंकि उस पिच पर बल्लेबाज नाचते नजर आ रहे थे और वहां पर उन्होंने इतनी धुआंधार पारी खेली। भले मैच हार गई टीम इंडिया, लेकिन मुझे अब भी बेस्ट पारी Suryakumar Yadav की वही लगती है। तो हालात के हिसाब से कौन सा खिलाड़ी मुश्किल समय में मैच का पासा पलट सकता है, उसके हिसाब से टीम कॉम्बिनेशन होना चाहिए। इसीलिए मुझे लगता है कि World Cup जीतना है तो आपको Suryakumar Yadav और ishan kishan को खिलाना जरूरी है।